इस वीडियो में हम torque के बारे में बात करने वाले हैं, लेकिन हाँ उसके पहले एक बार सेंटर ऑफ मास के बारे में रिवाइज कर लेते हैं। तो सेंटर ऑफ मास में हमने एक बॉडी ली थी, एक स्केल, और उसके सेंटर ऑफ मास में हमने एक फोर्स लगा दिया था, कुछ ऐसे। तो क्या हो रहा था कि ये बॉडी इस फोर्स के डायरेक्शन में ट्रांसलेट करने लग गई थी, कुछ ऐसे एक्सेलरेट करने लगेगी ये स्केल। अब हमने फिर ये कहा था कि अगर मैं इस फोर्स को सेंटर ऑफ मास के बजाय कहीं और अप्लाई करूं, जैसे कि इस एज पे मैंने ऐसे अप्लाई कर दिया, तो ये बॉडी अब रोटेट भी करना चालू कर देगी। और अगर ये बॉडी फ्री है, कहीं किसी पॉइंट से हिंज नहीं है, तो ये बॉडी अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट कुछ ऐसे रोटेट करने लगेगी। अब देखो, ये तो तभी ट्रू है जब बॉडी हिंज्ड नहीं है, बिल्कुल ही फ्री है। क्या होगा जब मैं बॉडी को हिंज कर दूं एक पॉइंट से? मान लो कि इस पॉइंट पे कहीं ऐसे मैं बॉडी को फिक्स कर देता हूं, यहाँ पे एक कील गाड़ देते हैं ताकि ये बॉडी ये कहीं कील को तोड़ के आगे तो नहीं जा सकती है, लेकिन ये इस कील के अबाउट रोटेट कर सकती है, या तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में या तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब देखो, अगर मैं इस बॉडी पे एक फोर्स लगाऊं बिल्कुल यहां इस कील के नीचे ऐसे, तो क्या होने वाला है? तब मुझे ये अंदाजा हो रहा है कि तब तो कुछ भी नहीं होगा, न ही इस फोर्स के कारण ये रॉड रोटेट करेगी, न ही इस फोर्स के कारण ये इस कील को तोड़ के आगे जाने वाली है, क्योंकि मेरी फोर्स इतनी भी ज़्यादा स्ट्रांग है नहीं। तो चलो ठीक है, अब अगर मैं इस फोर्स को कहीं और लगाऊं, कहीं भी और, तब क्या होगा? तब मैं तो ये गारंटी के साथ कह सकता हूं कि ये रॉड अब रोटेट करने वाली है और ये रॉड ऐसे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगी। तो देखो, एक फोर्स के कारण किसी बॉडी पे एक पुश या पुल लगता है, लेकिन एक फोर्स के कारण कोई बॉडी रोटेट भी कर सकती है। और कितनी आसानी से कोई बॉडी रोटेट करती है किसी फोर्स के कारण, इसी के मेजरमेंट को हम कहते हैं torque. तो torque हमें बताता है कि कोई फोर्स किसी बॉडी के रोटेशनल मोशन में कितना चेंज ला सकता है। जितना बड़ा torque होगा उतना ज्यादा रोटेशनल मोशन में चेंज आएगा उस फोर्स के कारण। तो आओ torque के बारे में कुछ छोटी-छोटी बातें करते हैं। तो torque को मैं रिप्रेजेंट करता हूं टाउ सिंबल से। ये ग्रीक लेटर है और torque एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसके पास एक डायरेक्शन भी होनी चाहिए। लेकिन आओ सबसे पहले हम इसके मैग्नीट्यूड के बारे में ही बात करते हैं। तो torque is equal to F into R, जहां पे ये जो आर है ना, ये रेडियस वेक्टर का मैग्नीट्यूड है। अब तुम सोच रहे होगे कि रेडियस वेक्टर कहां से आ गया? तो देखो, ये फोर्स ये एक बॉडी पे एक पॉइंट पे अप्लाई हो रहा होगा, ये हो गया point of application of force, और ये बॉडी फिर एक पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रही होगी, इस पॉइंट के अबाउट। अब इस पॉइंट से point of application of force तक की दूरी, ये इस तरफ पॉइंट करने वाली वेक्टर, इस वेक्टर को मैं बोल दूंगा रेडियस वेक्टर, और इसकी मैग्नीट्यूड को हम यहां पे लिखने वाले हैं। अब तुम सोच रहे होगे ये एफ क्या है, तो एफ हो गया फोर्स वेक्टर का मैग्नीट्यूड, लेकिन फोर्स वेक्टर का पूरा मैग्नीट्यूड यहां पे नहीं आएगा। फोर्स वेक्टर का वो वाला मैग्नीट्यूड जो कि इस रेडियस वेक्टर के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। अब तुम सोच रहे होगे कि ऐसा क्यों? तो देखो, अगर फोर्स कुछ एंगल पे अप्लाई हो रहा हो ऐसे, तो इसकी सिर्फ और सिर्फ परपेंडिकुलर कंपोनेंट यही बॉडी को रोटेट करने में मदद करेगी। इसकी जो पैरेलल कंपोनेंट होगी ना, ये वाली, ये तो बॉडी को रोटेट करने में बिल्कुल मदद नहीं करेगी। मान लो मैं इस बॉडी को पकड़ के ऐसे खींच रहा हूँ, ठीक है, तो क्या इस फोर्स के कारण मेरी बॉडी रोटेट कर सकती है? नहीं ना। तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ फोर्स की मैं परपेंडिकुलर कंपोनेंट उसी को यहाँ पे डालने वाला हूँ, उसके मैग्नीट्यूड को मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ। तो ये हो गया मेरा torque. अब आओ इसकी यूनिट्स के बारे में बात करते हैं। तो इसके अनुसार इसकी यूनिट्स हो जाने वाली है newton into metre. Newton metre इसकी हो जाएगी यूनिट। अब इसे देख के तुम्हें ध्यान आ रहा होगा कि किसी और क्वांटिटी की भी यूनिट न्यूटन मीटर थी, वर्क की, वर्क की यूनिट्स न्यूटन मीटर थी। तो क्या इसे भी हम जूल बुला सकते हैं? न्यूटन मीटर को तो हम जूल बोलते हैं ना, लेकिन नहीं, ये क्वांटिटी वर्क से बिल्कुल ही डिफरेंट है। देखो वर्क में क्या हो रहा था कि हम एक बॉडी को डिस्प्लेस कर रहे थे, ये कुछ एस डायरेक्शन में डिस्प्लेस कर दिया मैंने फोर्स लगा के, डिस्प्लेसमेंट डी, और फोर्स ये इस पे कुछ लगा लिया ऐसे एस डायरेक्शन में एफ। तो इस केस में हम कंसिडर कर रहे थे फोर्स का वो वाला कंपोनेंट जो कि डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में हो, पैरेलल डायरेक्शन में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं फोर्स के वो वाले कंपोनेंट की जो कि यहाँ पे रेडियस वेक्टर के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हो। तो असल में अगर तुम देखो तो ये दोनों चीज़ें बिल्कुल ही अलग-अलग हैं। तो यानी कि जूल, ये जो इसकी यूनिट है ना, वर्क यूनिट, ये यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ये बिल्कुल ही अलग क्वांटिटी है वर्क से। तो आओ torque पे कुछ सवाल बना के अपनी torque की समझ को थोड़ा अच्छा कर लेते हैं। लेकिन इसके पहले बस एक छोटी सी बात मैं ये बताना चाहूंगा कि किन्हीं किन्हीं किताबों में तुम्हें torque की जगह पे लिखा हुआ मिलेगा मोमेंट, और रेडियस वेक्टर की जगह पे तुम्हें लिखा हुआ मिलेगा मोमेंट आर्म। तो ये बस अलग-अलग टर्म्स है सेम क्वांटिटीज के लिए, ठीक है, तो इनके नाम से तुम घबराना मत। अब आओ थोड़ी सी जगह बना के अपने सवाल को देखते हैं। तो ये हो गया हमारा सवाल। हमारे पास एक रॉड है और ये रॉड इस पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है, मतलब कि ये रॉड इस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर सकती है एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब इस पॉइंट से कुछ 10 मीटर की दूरी पे, 10 मीटर की दूरी पे मैं एक 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं, एकदम परपेंडिकुलर टू ये आर वेक्टर। अब मुझे कैलकुलेट करना है इस फोर्स के कारण कितना torque जनरेट होगा। तो आओ लिखते हैं torque is equal to F into R, जहां पे एफ फोर्स का वो वाला कंपोनेंट है जो कि आर वेक्टर के परपेंडिकुलर हो। तो ये हो जाने वाला है torque is equal to 5 newtons into R, जो कि है 10 मीटर्स। तो ये पूरी चीज हो जाएगी एफ पाँच इंटू दस, ये हो जाएगा 50, और यूनिट्स हो जाने वाले हैं न्यूटन मीटर। अब देखो torque एक वेक्टर क्वांटिटी है, यानी कि इसकी एक डायरेक्शन होगी, यानी कि इसे हम पॉजिटिव या नेगेटिव से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हमारा कन्वेंशन वैसे ये है कि अगर कोई बॉडी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रही हो इस डायरेक्शन में, तो उसे हम लिखने वाले हैं पॉजिटिव, और अगर कोई बॉडी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रही हो तो उसे हम डिनोट करने वाले हैं नेगेटिव साइन से। तो देखो इस फोर्स के कारण बॉडी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगी, तो यानी कि इसके कारण जो torque जनरेट होगा ना उसे मैं बोलूंगा पॉजिटिव torque. तो ये प्लस फिफ्टी न्यूटन मीटर्स का torque यहाँ पे जनरेट होने वाला है। अब आओ एक और सवाल करते हैं। इसी बॉडी पे मैं एक और फोर्स लगाने वाला हूँ। ये यहाँ पे मैं कुछ फोर्स लगाने वाला हूँ, इसका मैग्नीट्यूड मुझे पता नहीं है, लेकिन ये फोर्स लग रही है इस हिंज्ड पॉइंट से कुछ पाँच मीटर पीछे की दूरी पे, यहाँ पे। अब मुझे ये पता है कि इस फोर्स के कारण जो torque होगा ना वो इस फोर्स के कारण torque को कंप्लीटली बैलेंस आउट कर देगा। मतलब कि देखो ये, ये वाली फोर्स ये रॉड को रोटेट करने की कोशिश कर रही है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और ये वाली फोर्स ये रॉड को रोटेट करने की कोशिश करेगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। लेकिन जब ये दोनों फोर्स साथ में लग रहे हैं ना, तो ये ऐसे लग रहे हैं कि ये इस बॉडी को रोटेट ही नहीं कर पा रहे हैं, इस बॉडी में कोई रोटेशन नहीं हो रहा है। यानी कि मैं लिख सकता हूं कि net torque, net torque of the scale ये बराबर हो गई जीरो के। तो हमें पता लगाना है कि इस फोर्स की मैग्नीट्यूड कितनी होगी। तो देखो नेट torque आ रहा है जीरो के बराबर, इसका मतलब कि torque ड्यू टू फाइव न्यूटन का force plus torque due to F newton का फोर्स, इन दोनों का सम बराबर हो जाने वाला है जीरो के। तो आओ लिख लेते हैं, नेट torque बराबर torque of five newton plus torque of F newton का फोर्स। अब देखो torque ऑफ फाइव न्यूटन का फोर्स ये तो हमने पहले ही कैलकुलेट कर लिया है, इसकी वैल्यू आ रही है कुछ प्लस फिफ्टी न्यूटन मीटर, ये लिख लेते हैं प्लस फिफ्टी न्यूटन मीटर। अब कैलकुलेट करते हैं इस एफ फोर्स के कारण torque. अब देखो ये torque की वैल्यू होती है एफ इंटू आर, तो एफ की वैल्यू हो गई, ये तो हमें पता ही नहीं है, ये होगी कुछ एफ, और आर, आर की मैग्नीट्यूड ये हो जाएगी फाइव इंटू फाइव। अब देखो ये वाली torque ये इस रॉड को रोटेट करने की कोशिश कर रही है इस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और हमारे साइन कन्वेंशन के अनुसार ये डायरेक्शन हो जाएगी नेगेटिव, तो यानी कि मैं यहाँ पे माइनस साइन लगा देने वाला हूँ, माइनस एफ डॉट फाइव, और इसकी यूनिट भी सेम रहने वाली है न्यूटन मीटर। अब देखो ये पूरी चीज़ बराबर है जीरो के, this is equal to net torque जो कि है जीरो, यानी कि अगर दोनों साइड में प्लस एफ इंटू फाइव करूँ तो यहाँ से एफ फाइव कैंसिल और एफ फाइव आ जाएगा इस साइड में, तो मैं लिखूंगा fifty newton metre is equal to F five newton metre. ठीक है, अब इससे मेरे पास आ जाएगी एफ की वैल्यू। देखो ये फाइव फिफ्टी को टेन टाइम्स काट देगा और एफ की मैग्नीट्यूड हो जाएगी टेन, यानी कि ये फोर्स वेक्टर ये 10 न्यूटन्स के बराबर है। यानी कि अगर तुम ध्यान से देखो तो मुझे इस पाँच न्यूटन के फोर्स के कारण जो torque लग रहा है ना, इसे ऑफसेट करने के लिए मुझे दुगना फोर्स लगाना पड़ा हाफ द डिस्टेंस पे। अब देखो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। अगर ये असली में एक बहुत ही भारी रॉड होती जो कि इस पॉइंट से हिंज्ड होती और तुम्हारे दो दोस्त इस रॉड को रोटेट करवाने की कोशिश कर रहे होते ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो तुम्हारे इस दोस्त को बहुत ही ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता, डबल फोर्स लगाना पड़ता तुम्हारे इस दोस्त को बैलेंस आउट करने के लिए, क्योंकि ये वाला दोस्त ये हिंज पॉइंट से बहुत ही पास में फोर्स लगा रहा है कंपेयर टू ये वाला दोस्त जो कि बहुत ही दूर में फोर्स लगा रहा है। ये कम फोर्स लगा के भी तुम्हारे इस दोस्त को बैलेंस कर पा रहा है। देखो torque के फॉर्मूले से भी तो यही चीज़ आती है, torque is equal to force into R, जहां पे आर ये डिस्टेंस हो गई हिंज पॉइंट से, फोर्स की एप्लीकेशन पॉइंट की डिस्टेंस हो गई हिंज्ड पॉइंट से, और ये डिस्टेंस जितनी ज़्यादा बड़ी होगी उतनी ज़्यादा torque आएगी तुम्हारे पास, यानी कि तुम उतनी ही आसानी से इस रॉड की एंगुलर मोशन में चेंज ला सकते हो, रोटेशनल मोशन में चेंज ला सकते हो। अब देखो ऐसा तुमने खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा अपनी लाइफ में। अब तुम हर दिन अपने दरवाजे को खोलते होगे तो दरवाजे में जो नॉब होता है ना, वो हिंज्ड पॉइंट से बहुत ही दूर पे लगा होता है, तो तुम कुछ फोर्स लगा के खींचते हो। अब अगर तुम यही फोर्स हिंज के कहीं करीब में लगाओ, यहाँ पे कहीं फोर्स लगाओ, तो तुम्हें बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी दरवाजे को खोलने में, और ऐसा हो पा रहा है इस torque के कारण। तो अब शायद तुम्हें समझ में आ गया होगा कि क्यों ऐसा होता है। आओ एक बार रिकैप करते हैं। इस वीडियो में हमने बात की torque के बारे में। हमने कहा कि अगर एक बॉडी एक पॉइंट के अबाउट हिंज्ड है ना, तो उस पर तुम एक फोर्स लगा के उसे रोटेट कर सकते हो, और torque ये बताता है कि इस फोर्स के कारण कितना चेंज आ रहा है इस बॉडी के रोटेशन में। जितना बड़ा torque होगा उतनी बड़ी चेंज आएगी। अब torque का फॉर्मूला होता है F into R, जहां पे आर ये रेडियस वेक्टर हो गया, ये पॉइंट करता है from axis of rotation to point of application of force, और यहाँ पे F ये फोर्स का वो वाला कंपोनेंट हो गया जो कि इस आर वेक्टर के परपेंडिकुलर है। अब देखो torque एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन भी होती है। अब इसे हम प्लस या माइनस साइन से डिनोट करते हैं। अब अगर ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करने की कोशिश कर रहा है बॉडी को, तो यानी कि torque हो जाएगा पॉजिटिव, और अगर torque बॉडी को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करने की कोशिश कर रहा है तो ये हो जाएगा नेगेटिव।